हेलो एवरीवन, तो गाइज आज का क्वेश्चन है हमारा, आप लोगों ने शायद ऐसा क्वेश्चन देखा होगा, if a upon b is equal to b upon c is equal to c upon d, then b cube plus c cube plus d cube upon a cube plus b cube plus c cube will be. ठीक है, ये मैंने आपको यहाँ पे चार ऑप्शन भी दे रखे हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बारी मतलब पूछा जाता है आपसे इस टाइप का क्वेश्चन, है ना। तो चलो इसको एक बार हम देख लेते हैं कि यहाँ पे आपको सबसे पहले देखना है कि सर हमें इसकी वैल्यू चाहिए, है ना। हमें जो क्लू दे रखा है जिसके हेल्प से हमें क्वेश्चन को प्रोसीड करना है, तो वो है हमारा a upon b is equal to b upon c is equal to c upon d है। ठीक है, इसकी हेल्प से हमें ये करना है। अब ध्यान से देखना इन क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। आपको दे रखा है कि ये तीनों इक्वल है, है ना। ये आपको कंडीशन दे रखी है कि ए अपॉन बी इक्वल है किसके, बी अपॉन सी के, और ये इक्वल है किसके, सी अपॉन डी के। मतलब ये तीनों आपस में इक्वल है, है ना। तो मैं कह सकता हूँ कि ये सारे इक्वल हैं, तो मैंने इनको क्या मान लिया, मैंने इनको मान लिया एक्स। ठीक है, कि a upon b is equal to b upon c is equal to c upon d is equal to x मैंने मान लिया। अब क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, a upon b is equal to मैं एक्स लिख सकता हूँ? हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं है, लिख सकता हूँ। ठीक है, फिर मैं यहाँ पे b upon c is equal to भी मैं यहाँ पे एक्स लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। एंड यहाँ पे c upon d is equal to भी मैं एक्स लिख सकता हूँ। ठीक है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि हमने ऐसा क्यों करा। ठीक है, इसके बाद देखो यहाँ पे हमें यहाँ पे क्या करना है कि ए की वैल्यू निकालो यहाँ से, a is equal to b into x हो जाएगा। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ से बी की value b is equal to c into x हो जाएगा, एंड यहाँ से सी की value c is equal to d into x हो जाएगा। I hope यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, सिंपल फंडा हमारा अभी तक चल रहा है, बिल्कुल Conceptual Solution आपको मिलने वाला है। ठीक है, इसके बाद हमने देखना है कि सर ए बी सी हमें मिल गया, इसमें भी ए बी सी है, बी c/d है, उसे अभी रहने दो। अब हमें ऐसा कुछ करना है कि जो ये ए बी सी हैं इनको हमें इस वाले टर्म में ले जाना है। आप सिंपल बोलोगे कि सर ऐसे में हम क्या करेंगे, इनका क्यूब कर दो। अगर मैं ए का क्यूब कर दूं तो मुझे इसका भी क्यूब करना पड़ेगा। ध्यान से देखना, बहुत सिंपल है। मतलब दोनों साइड हमने क्यूब कर दिया और इसमें कुछ चेंज भी नहीं होगा, ये आपको पता है ना। अगर मैं यहाँ भी स्क्वायर कर दूँ, यहाँ भी स्क्वायर कर दूँ, मतलब दोनों जगह इक्वल है, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर ही है वो। फिर भी यहाँ भी क्यूब करा, यहाँ भी क्यूब कर दो, तो बी इंटू एक्स इसका ये होल क्यूब हो जाएगा। यहाँ पे मैं फिर बी का क्यूब करूँगा तो इसका भी सी इंटू एक्स इसका भी होल क्यूब हो जाएगा। यहाँ पे मैं सी का क्यूब करूँगा तो डी इंटू एक्स इसका भी हमारा होल क्यूब हो जाएगा। अब हुआ तो कुछ नहीं, बट इसने हमारी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी कि हमें a cube b cube c cube मिल गया, a cube b cube c cube मिल गया। ठीक है, इसको और आगे हम लेके चलते हैं, और आगे इसमें क्या होगा, a cube is equal to हो जाएगा, इसको अगर मैं खोल दूँ ये हो जाएगा बी क्यूब एंड ये हो जाएगा एक्स क्यूब। ठीक है, बहुत बढ़िया है, आपने एक्सपोनेंट में भी पढ़ा होगा, है ना। ये पावर इसकी भी है, इसकी भी है, ये हो गया आपका c cube into x cube. फिर c cube is equal to ये पावर इसकी भी है डी क्यूब एंड एक्स की भी है एक्स क्यूब। ठीक है, बहुत सिंपल है। अब हमें सीधे सीधे क्या कर देना है यहाँ पे, इसे हमें सीधे सीधे क्या कर देना है गाइस यहाँ पे। अब देखो इनको हम यहाँ पे प्लस कर देंगे, ठीक है। तो देखते हैं, इसको मैंने प्लस करा, क्या करा मैंने, ए क्यूब करा प्लस बी क्यूब करा प्लस सी क्यूब करा, मतलब हमने जो ये तीन रिलेशन बनाए इनको हमें आपस में मिक्स कर लेना है, आई मीन ऐड कर लेना है, प्लस कर देना है। तो हम सामने सामने वाला मतलब जो लेफ्ट साइड के टर्म है उन्हें हमने प्लस कर दिया, जो राइट वाले होंगे उन्हें आपस में प्लस कर, तो इज इक्वल टू ये हो जाएगा आपका b cube plus b cube into x cube plus c cube into x cube plus d cube into x cube. ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से तुम्हें दिख गया कि सर ये a cube plus b cube plus c cube, ये अभी ऐसे रहने दो। यहाँ से हम इन तीनों में क्या कॉमन है, एक्स क्यूब कॉमन है, तो वो मैंने कॉमन ले लिया। यहाँ से एक्स क्यूब बाहर आ गया, अंदर बचा बी क्यूब, एक्स क्यूब बाहर आ गया, अंदर बचा सी क्यूब, एक्स क्यूब बाहर आ गया, अंदर बचा डी क्यूब। अब तुम्हें दिख रहा होगा हाँ सर हम धीरे धीरे इस वाले एक्सप्रेशन के फॉर्म में जा रहे हैं, क्योंकि यही हमें निकालना था। ठीक है, अब ध्यान से देखो, ये यहाँ पे है b cube plus c cube plus d cube, ऊपर वाला टर्म आपको मिल गया b cube plus c cube plus d cube. ठीक है, अब मुझे नीचे भी चाहिए क्या, नीचे मुझे चाहिए a cube plus b cube plus c cube. ये आपने, आपने रिलेशन तो देखा ही होगा कि ये a cube plus b cube plus c cube है। अगर मैं इसे इक्वल के दूसरी साइड ले जाऊँगा, ठीक है, इक्वल के दूसरी साइड ले जाऊँगा तो डिवाइड में हो जाएगा, है ना। और इस एक्स क्यूब को देखो, ये एक्स क्यूब इसके साथ क्या है, ये एक्स, चलो पहले ऐसा ही समझो, ठीक है, इसे अभी ऐसा ही रहने दो, A cube plus b cube plus c cube तुम्हें समझाने के लिए, ठीक है। ये एक्स क्यूब को मैं यहाँ ले आया तो ये यहाँ इसके साथ मल्टीप्लाई था, यहाँ आके ये डिवाइड हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे इसको यहाँ ले जाना है, क्यों ले जाना है, क्योंकि मुझे ये फॉर्म बनानी है। तो वो फॉर्म बनाने के लिए मैंने क्या कर दिया, ध्यान से देखो, ये होगा आपका a cube plus b cube, sorry a cube तो मुझे वहाँ ले जाना है, ऊपर तो वन बचा होगा, है ना, क्योंकि यहाँ से ये सारा यहाँ चला गया और अपॉन में एक्स क्यूब है ही, ध्यान से देखो अपॉन में एक्स क्यूब है ही, तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, जब b cube plus c cube plus d cube, ये यहाँ क्या था, अब तुम इसे as a cross multiply type का भी समझ सकते हो, है ना, ये यहाँ जाके क्रॉस मल्टीप्लाई ऊपर इसके साथ मिक्स हो जाएगा, एंड यहाँ पे वन है तो जो मैं इसको यहाँ लिखने वाला हूँ ये क्रॉस मल्टीप्लाई जाके ऐसा ही एक्सप्रेशन बन जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। ये यहाँ से मैं उठा के यहाँ ले आया a cube plus b cube plus c cube. अब तुम्हें दिख रहा होगा हाँ सर हमें वो तो मिल गया जो हमें चाहिए था, सिंपल सा फंडा वो आपको मिल गया। बस इसको हमें यहाँ पे क्या करना है, अब थोड़ी सी अच्छे से कनेक्ट करना है। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, यहाँ पे तो ये ऐसे रहेगा आपका c cube plus d cube is equal to a cube, आगे पीछे आप इसे लिख सकते हो, इस वाले को आप लेफ्ट हैंड में भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ, एक्स क्यूब का मतलब क्या है कि ये दो बार ऐसे मल्टीप्लाई है, है ना, एक्स दो बार और मल्टीप्लाई है या तीन बार, जो भी तुम समझना चाहते हो। क्यूब का मतलब है एक ही नंबर थ्री टाइम उसे एक्सप्रेस किया जाता है एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, है ना।
इसके बाद देखो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, वन अपॉन एक्स की वैल्यू रखो तो कहाँ से, ये देखो यहाँ से x की वैल्यू निकालो, यहाँ से x की वैल्यू निकालो, यहाँ से x की वैल्यू निकालो। वैल्यू तो तुम्हें निकाली रखी है, x is equal to एक बारी ये, एक बारी ये, एक बारी ये, ठीक है। हमें तीनों को लेना है। एक, एक बारी थी x की वैल्यू a अपॉन बी, अब इंटू हो रहा है, इंटू दूसरे वाले में है बी अपॉन सी, इंटू तीसरे वाले में है आपके सी अपॉन डी। ये आप लोगों ने यहाँ से देख लिया, a upon b, b upon c, c upon d. अब यहाँ से आपकी बहुत बड़ी हेल्प हो गई गाइस, क्या हेल्प हो गई, ध्यान से देखो। यहाँ से बी से बी कैंसिल, क्योंकि सारा मल्टीप्लाई में अपॉन वाला कट हो सकता है, सी से सी कैंसिल, ठीक है, इज इक्वल टू में आपका यही रहेगा b cube plus c cube plus d cube upon a cube plus b cube plus c cube. बहुत बढ़िया तरीके से हम लोग इसे समझ रहे हैं। इधर देखो ये ऐसे रहेगा b cube plus c cube plus d cube, ठीक है, एंड ये आपका रहेगा a cube plus b cube plus c cube. समझ गाइज आपको आ रहा होगा, कोई भी दिक्कत होगी, कोई भी आपका इस टाइप का क्वेश्चन होगा, तुरंत आप कमेंट कर दो, उस पर तुरंत आपको Conceptual Solution मिल जाएगा, ठीक है। और आपको कुछ समझ आया तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो एक बार ही कर सकते हो, ऐसे Conceptual Solution आपको तुरंत मिल जाते हैं। यहाँ पे क्या बचा ध्यान से देखो, वन अपॉन ए बचा ऊपर और सब कुछ कैंसिल है, डी बचा नीचे, ठीक है। अब इसे हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले देखो गाइज, जो ये सारा फंडा था ये वन के अपॉन में था, देखो वन के अपॉन में था, तो ये वाला हमारा मेन डिवाइड है, ये मेरा मेन डिवाइड है। और ये आपने देखा होगा जब भी हम पे एक से ज़्यादा ऐसे डिवाइड होते हैं हम उसे कैसे सॉल्व करते हैं, जो मेन डिवाइड होता है उसे मैं मल्टीप्लाई बना देता हूँ, मल्टीप्लाई बनाया और नीचे वाला रेसिप्रोकल हो जाता है डी अपॉन ए। अब इक्वल में यही रहेगा, हाँ। अब यहाँ पे इसे मल्टीप्लाई कर दो, डी वन जा डी, डी अपॉन ए, ये आपका फाइनल Solution आपको मिल गया कि डी अपॉन ए इसकी वैल्यू हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा था हमारा, ए ऑप्शन था हमारा डी अपॉन ए। दिख गया होगा आपको, समझ भी आपको आ गया होगा, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। बोलो गाइस यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा, कोई भी दिक्कत होगी तो बता देना, ठीक है। ऐसे ही आपको Conceptual Solution मिलते रहेंगे, ठीक है। तो ये आपका पूरा यहाँ पे आंसर आ गया डी अपॉन ए। यहाँ पे समझना ध्यान से, ऐसा देखा होगा ना आपने, ये रफ मैं कर रहा हूँ, अगर कहीं पे ऐसा होता है one upon two divided by three upon four, हम इसे क्या कर देते हैं, इसको हम रेसिप्रोकल करते हैं ना, one upon two into four upon three करते हैं, वही चीज़ मैंने वहाँ पे करी है। या अगर कहीं पे ऐसा होता है two divided by three upon four, इसका मतलब क्या है two divided by three upon four, तो इसे भी आप यहाँ पे क्या करते हो, रेसिप्रोकल करते हो ना कि two into four upon three करते हो। सेम थिंग मैंने यहाँ पे करा, ये मेन डिवाइड था two into four upon three, और सेम थिंग मैंने आपको यहाँ पे करा। होप आपको Conceptual Solution में अच्छे से Solution मिल गया होगा। कोई भी क्वेरीज होगी बता देना, ठीक है गाइज। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नए Conceptual Solution के साथ, ठीक है। सीखते रहिए। Okay guys, wish you all the very best, be happy.